के आपको उपन इंट्रेस्ट के माध्यम से आपको कैसे पता लगता है कि मार्केट का जो मुव्मेंट है वो किन डिरेक्शन वाला है वो कहां से कहां तक आपका रिटन आ सकता है इसके बारे में आपको केसे पता लगेगा, आप open interest आप केसे track करेंगे, आज के जो presentation मैंने preparation किया है market के उपर, ये पूरे life market का data analysis है, और हर minute में आपका data हमने लिया है, ज्यादा से ज्यादा NSE से जो open interest आपको आप देखते हैं, तो 2 से 3 minute के delay से आता है, लेकिन NSE साइट से अपडेट होता है, लेकिन हम जो mail में जो online जो open interest ट्रैक कर रहे हैं, जो extract कर रहे हैं, वो open interest आपको दर्साता है, कि वो तो आता है, लेकिन हम हर minute में उस open interest को track करेंगे, और उस open interest को track करने के साथ, हम देखेंगे कि जो graph formation हो रहा है, वो graph formation कहां पर crossover हो रहा है, और कहां से कितने point नीचे open interest आ रह तो इसके ओपर हमने एक एक एडिटल से प्रेजेंटेशन आज के लिए प्रिपारेशन किया है बैंक निप्टी-निप्टी-रिलियांस, SDFC बैंक, OTAKA बैंक, कुछ बैंक स्टॉक को लिया है, 6-7 स्टॉक और इंडेक्स को हमने प्रिपारेशन किया है, देखाएंगे, Life Market में आपका Open Interest के से आपको फर्मेशन होता है, और Open Interest के साथ आप के से PCR भी फर्मेशन होता है, और उसके साथ Price का चार्ट के से आपका कहां पर क्रॉस ओबर होता है, और कहां पर आपको लिटल एक ट्रेड मिलता है, तो आईए हम देखेंगे स्क्रीन को उपर आपको के से ट्रेड मिलता है, आपको Open Interest के बारे में जानना है, और Open Interest को आप ट्राक करना चाहते हैं, इंट्राडवेसस में, Life Market में, और उसको Strategically Analysis करना चाहते हैं, तो आप मेरे साथ कंटर्ट कीजिए, लेकिन आपको पूरे Life Market में, होर मिनिट में आपको ट्राक करना के लिए, आपको उस Open Interest को Analysis करना, Interpretation करना सबसे बड़ा बात होता है, क्योंकि Open Interest is the core data in market, तो Open Interest को आपको जो core data, जो raw data है Open Interest का, वो सबसे बड़ा बात होता है, सबसे वो ही data होता है, आपको देने के लिए आपका अधिकत हो रहा है, एने से साइट से आपको एच्टर्ट करना के लिए, तो सबसे सभी आपको ब्लॉक करते हैं, सभी आपको नहीं देते हैं Open Interest चार्ट, तो इसलिए आप Open Interest के बारे में, जितना आप जानकारी हसल कर सकते हैं, ट्राक कर सकते हैं, अनलेसिस कर सकते हैं, उतना अच्छा ट्राक कर सकते हैं, स्टॉक या इंडेक्स को, आपको ट्रेड सही जा सकता है, और सही एकुरेसी से आप काम कर सकते हैं, तो आई हम आज open interest केसे आप track करते हैं और market में analysis करते हैं, इसके बारे में details देखेंगे. Dear friends, आज data formation हुआ है life market में, इस data को हमने अच्छी तरह से आपको देखाने वाले हैं, आज देखिए पहला बात है कि हम bank nifty के ओपर details analysis करेंगे, बैंग nifty में क्या हो रहा था, आप देख सकते हैं, बैंग nifty का data है, जिस bank nifty में क्या हो रहा था, ना पूरे के पूरे call writing हो रहा था, जब शुरुआत हुआ तो call writing हो रहा था, call writing और put side में start covering आपको दिखने के लिए मिला था, लेकिन यह जो बैंग निपी का जो open interest चार्ट है जिस open interest यह life chart formation होता है हर minute का आप देख सकते हैं 9 बसकर 16 minutes से लेकर आपको 3 बज़े 30 minute तक आपको इस data formation हुआ इस data में आप देख सकते हैं एक के level तक open interest built up call writing हुआ और उसके बाद वो call writing धीरे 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 reduce होते हुए गया और उसके बाद जो decrease जो down hold आने के लिए start हो गया है और उसके बाद आपको क्या हुआ ना जो put writer था यह put writer यह recovery नहीं किया यह put writer addition नहीं हुआ है यह call writer थे वो call writer धिरे धिरे नीचे आ गया लेकिन put writer भी नीचे आ रहे है यानि जो market में जो जितने सारे call writing कुआ किया गया था उस call writer हलका हुए लेकिन put writer वहां से generate नहीं हुए लेकिन put writer को अभी भी संदह है अभी वह स्वत्वत्त हैं कि market उपर जा सकता है नहीं जा सकता लेकिन जो call writer है वो call writer दिरे दिरे हलका हो गए इसलिए market को market में आपको एके ये offside direction आपको देखने के लिए मिला ये bank nifty का है चार्ट है आज का हर minute का चार्ट है इस हर minute का चार्ट में आप देख सकते हैं के से market नीचे आया इस level तक नीचे आया और यहां से आपको धीरे धीरे दिरे offside में आपको देखने के लिए मिला और आपको एक के पूरे के पूरे आपको 600 पॉइंट आपको recovery होते हुए दिखा क्योंकि यहां से आपको जो open interest यहां से था open interest decrease under follow start हो गया था तो यह से ही आप देखेंगे निप्टी में आप देखेंगे यह है बैंक निप्टी का PCR जो PCR आप देख सकते हैं नीचे से दिरे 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 उपर चलते रहा आपको कहां से entry करना है आपको सोचना चाहिए और यह तो class के बाद है लेकिन आप देख सकते हैं एक बसकर बावन मिनिट में यह स्टार्ट हो गया था तभी से आपको एक एक confirmation मिल गया था कि यहां से आपको 300 पॉइंट आपको मिलने माला है तो निप्टी का data आप देखेंगे निप्टी में क्या हो रहा है निप्टी में सेम तू सेम यहां पर राइटिंग हो रहा था औ लेकिन पूट राइटर सपोर्ट नहीं किया पूट राइटर कुछ नहीं किया है पूट राइटर यहां पर क्रॉस ओबर होता तो मार्केट 200-300 पॉइंट उपर से जा सकता था लेकिन यहां से क्या हुआ पूट राइटर कुछ नहीं किया है पूट राइटर जहां पर था फूर्ट र्डर स्रीफ फो जो आई रखा हुआ तो इसलिए मार्केट किया हुआ ना एक के शाट कावरिंग आया और उपर से बाउसया जो आपको सब परेख सकते ही जो डर्र 미 यहां से लेकर यहां तक आपको देख सकते हैं कि इसे graph formation हुआ है यह बला cross section आपको confirm कर दिया था कि market उपर जाने वाला है और इसके साथ आपका PCR आप देख सकते हैं PCR में आप कैसे market पूरे के पूरे आपको दो बज़े से आपको एक confirmation दे रहा है कि उपर जाने के लिए और इसके साथ आप reliance को आप देख सकते हैं track कर सकते हैं क्या रिलियंस में जितने सारे data थे o replace आया होगे जो जितने सारे ऐपर गया था आप देख सकते हैं अपट जो पर गया था उसमें क्या हुआ आफिजितने सरे राइटिंग किया थे नहीं किया हां यानि अभी घुको उसमें संदे के मार्केट उपर जा सकता है या नीचे आ सकता है वो पूरे के पूरे स्ट्रेक्ट है लेकिन जो कॉल राइटर थे वो हलका हो गया यानि आपको बाउंस हुई बाउंस आपको देखने के लिए मिला तो आपके इसके साथ आप PCR देख सकते हैं यह रिलेंस का PCR है तो आया था पूट राइटिंग और यहां से आपको क्या हुआ था आप देख सकते हैं मार्केट में कैसे एक्सेस बैंक उपर गया आईसे से बैंक से यहां से क्रॉस क्रॉसिंग हुआ था और इसके साथ आपको यहां पर कैसे ग्राफ फरमेशन होता है और उसके साथ आपका द सी बैंक सेम टू सेम आपको राइटिंग साट कॉवरिंग देखाई दे रहा था कॉल साइड में सुभा से और आपको सुभा से ही आपको SDFC बैंक सिर्फ आपको देखाई देता था कि नहीं वेस्ट बैंक नीचे जितना नीचे जाएगा तो आपको खरीदना चाहिए क्योंकि SDFC बैंक में सुभा से कॉल साइट में साट कॉवरिंग दिखाई दे रहा था और पूर साइड में आपको देखने के लिए मिलता था कि आपको उपर जाने वाला था और आपको एक सौट कॉवरिंग देखाने वाला था क्योंकि आपको SDFC बैंक पूरे के पूरे कांफर्म कर चुका था दस से ग्यारा बज़े से यह जो डाटा फर्मेशन हो रहा था उस टाइम से आपको पता लगता था कि नहीं और उसके साथ आपको देख सकते हैं जो सुभा से आपको देख रहा था कि जो कॉल राइटर थे वह आलका हो रहे थे और उसके साथ जितना टाइम पुरा बिताया मर्केट में आपको देखने के लिए की एक shot covering के आपको देखने के लिए मिला 35.11935 आ सकते अएके प्रस अपको क्रोस ओव्र कर देखने के लिए मिला और यहां से और उसके और उसके साथ आप SBI का भी same to same देख सकते हैं, open interest के से built up हुआ और कहां से कहां तक open interest details हुआ, ऐसे ही आप उसका price भी आप देख सकते हैं, और उसके साथ आप पूरे के पूरे detail analysis आपका जो यहां पर आपको मैंने दिखाया, आपको जो analysis मैंने दिखाया, जो open interest formation हुआ था, वहां से आप देख सकते हैं, कितने percentage open interest वहां पर built up हुआ था, call side में, और poor side में कितने percentage built up हुआ था, और PCR केसे आपका open नीचे हो रहा था, और यह पूरे के पूरे raw data calculation है, और इस data के साथ आप इसको analysis करेंगे, तो अच्छी तरह से आपको पता लगेगा, किनकि जो current open interest price यहां पर जो सुरुवात होता है, वहां से आपको कितने percentage उपर से नीचे और नीचे से उपर आपको देखने के लिए मिलता है, यह पूरा आपको confirmation देता है, कि आपका data formation हो रहा है, वो data केसे आपका formation होता है, यह था,